सईब्सक्राइब दिन करें साइटोस्केल्टन या कोशिका कंकाल क्या बोलते हैं सीकोव मिल उसीघर कंकाल कि कंगकाल का अमनाम्च से समझ में आ रहा हैं कोशिका का। अपने हड़ि होती के कंकाल होता है कंगाल तंत्र होता है ऐसे की कोश्का का कंकाल है हड़ी क्या करती है हमारे एक सेट देती है आकरती देती है मुमेंट करवा रही है गत्सीलता करवाती है यांत्रिक सायता देती है तो सेम कंसेप्ट यहां पर चलेगा यह भी यांत्रिक सायता गत्सीलता और एक आकार आकरती को maintain रखती हैं ठीक है यह हमें देखना है किस तरीके से देखो उसका कंकाल क्या है कहां पाय जाते हैं so they are present where in eukaryotic cell only in eukaryotic cell not in prokaryotic cell prokaryotic cell में नहीं होते हैं ठीक है यह कहां पाय जाते हैं यह eukaryotic को उसका में पाए जाते हैं ठीक है कहां पाए जाते हैं यूकराटिक को उसका में पाए जाते हैं दूसरा कि यह किस तरही सनस्थना है तो नहींने कहा कि यह एक जाल सा फैलाती है जालिकावत नल का जैसी सनस्थना होती है तो यह कैसे सनस्थना है ये फिलामेंड यानि की तन्तूबत नलका जैसी संदस्ना है जो यूकरोटिक सेल में सेल में कुछ का में क्या करती है एक जाल सा निर्माण करती है निर्माण करती है ठीके तो यह आपका हो गया अब हम देखें किस तरीके से अगर हम देखें तो यह इनमें क्या क्या आता है इतने में तीन चीज़ें आती है पहला है माइकर टीव्यूस क्या होते हैं दूसरा जो आसपेक्ट है वो है माइक्रो फिलामेंट क्या उतने को माइक्रो फिलामेंट या सुक्षम तंतू सुक्षतंतू हो गए तीसरा जो है वो है मद्दवर्थी तंतू इंटरमेडियेट फिलामेंट इंटर मेडियेट फिलामेंट यह जिन्हें कहते हैं क्या बोलते हैं मद्द्वर्थी फिलामेंट मतलब तंतू यह आपके हो गए अब इनकी प्रॉपर्टी देखेंगे गोड़ देखेंगे कैसे देखते हैं तो यह क्या है यह खोकली सनसना है है किसे संकुचन सील है यह है यह है खोकली संसना है अब कुछ आता है संकुचन सील है तो यह आ संकुचन सील है अ यह भी खोकली है अब किसे संकुचन सील है और यह अमलिय प्रकति की होती है किस प्रकति की होती है अमली परकतिकी भी होती है अब कुश्चन आता है कि filament कैसे हैं तो filament जो है ये भी खोग लिए असनकुचन सील है ये भी खोग लिए filament थोड़ा से change है किस तरीके से ये होते हैं कैसे ठोस भी हैं और ये हैं संकुचन सील ये filament की भारे हम बात कर रहें ठीके अब कुश्चन आता है कि ये काम क्या करते हैं फंक्षन क्या है तो आपको triple M याद रखना पढ़ेंगे तीन M देखो एंके कार की कर हम बात करें तो क्या काम करते हैं तो आपको triple M याद रखने हैं एक M क्या है mechanical support mechanical support जिसे कहते हैं यांत्रिक सहायता प्रदान करते हैं ठीक है दूसरा function क्या है इनका दूसरा इनका function है mechanical support then motility motility मतलब वो ती गत्यसील था गत्यसील था और तीसरा है maintenance of cell save maintenance of cell save यानि की कोशका की जो आकरती है ठीक है क्या करते हैं कोशका की आकरती क्या करते हैं कोशका की तो यह आपका हो गया इनके function के बारे में अब हम इनको एक एक करके पड़लेंगे सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे माइक्रो टीवियूल्स के बारे में ठीके तो माइक्रो टीवियूल्स क्या है देखो माइक्रो टीवियूल्स या जन्य क्या करते हैं सुक्ष्मा नलिकायम बोलते हैं क्या बोलते हैं सुक्ष्मा नलिकायम तो टीब्यूल्स के समझ में आ रहा है कि यह टीबलेन प्रोटीन के बने हैं किस प्रोटीन के बने हैं यह टीबलेन प्रोटीन के बने हैं ठीक है अब किसके बने होते हैं यह बने होते हैं टीबिलिन प्रोटीन के ठीक है टीबिल्स हैं तो किसके बने होंगे टीबिलिन प्रोटीन टीबिलिन प्रोटीन के बने होते हैं तीके ओके अन्देन दो तरह की टीविलिन प्रोटीन है alpha-G delay and beta-G delay किस तरह की है two तरह की टीविलिन प्रोटीन है विग़ए alpha- weера एन alpha-G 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 beta तग मिल्कुप यहां पे जू अल्फावीर्टव रहती है हैं यह मिल्कर बनाते हैं यानि प्रोटो फिलामेंट क्या नाते हैं ये प्रोटो फिलामेंट प्रोनाते हैं ठीके इस अब फुलत एक्स्टा पाइट चल रहा है NCRD में ये कवर हो गया है इस अब एक्स्टा पॉइंट में है प्रोटो फिलामेंट तो हम देखते हैं इस तरीके से 11, sorry, 13 प्रोटो फिलामेंट केतने 13, तो 13 प्रोटो फिलामेंट मिलकर के 13 क्या प्रोटो फिलामेंट मिलकर के तब बनता है एक सोक्ष्व नलगा या एक माइकरो टीविव You अब बोगव कैसे लिखता है दो हम देखा जाएं तो ये से कि ये हैं ठीके यह न लिका देख रही आपको खोकली लिक रही बीच में तो खोकली जो है इसका ब्यास कितना होता है तो इसका ब्यास की हम बात करें ब्यास को यहां से ना पेंगे यह इसका ब्यास है तो इसका ब्यास जो होता है वो कितना होता है 25 एन है ठीक है ये जो अंदर वाला portion है, इसको बोलते है core ठीके core का जो ब्यास होता है अंदर वाला portion है किया बोलते है अपन ये इसको हम बोलते है core core का जो ब्यास होता है 15 and in 15 and in अब देखो कैसे arrange होते है ये तो पुरा micro triple's है इसको आख खोलके देखे हैं इसमें 13 protoflarment कैसे अरेंज होते हैं देखो यह हम आपको बता दें protoflarment कैसे दिखेंगे ये एक protoflarment है ये दिख रहा है आपको हम ऐसे दिखा है यह प्रॉटबरामेंट है इसको ऐसे दिखा रहे हैं आप अगर डाइरा में देखेंगे तो आपको केवल यह रीजन दिखाई देगा ऐसे इस तरीके से 13 लगे हुए हैं कितने 13 ठीक है वो तेरा जब लग जाते हैं तब एक में तो एक प्रॉट फ्लामेंट में यह लगे इसमें अल्फा बीटा अल्फा फीटा पूरे भरे हुए इस तरीके से इसमें भी अल्फा बीटा बरे गए हुआ है तो यह प्रॉट फ्लामेंट एक प्रॉट फ्लामेंट दो इस तरीके से 13 प्रॉट फ्लामेंट रहेंगे तब बनेगा प्रोटोफिलामेंट और ये पूरा क्या है ये पूरा का पूरा क्या है सूख्षवनलिका एक सूख्षवनलिका तो ये तेरा है प्रोटोफिलामेंट इस तरीके से मिलकर के सूख्षवनलिका एक माइकर टीबिल मनाते हैं ठीके इस तरीके से डन अब हम देखेंगे के कार क्या है हम किस की अद्ध करेंगे माइक्र टीविल के खावे तो कार के बारे में बात कर रहे हैं तो देखो आपने सुना होगा कि जो सीलिया फ्लैजला है तो यहां पर जो सनस्ना है ऐसे कहते हैं आधारी का है आधारी का है किसकी फ्लैजला की और सीलिया की ठीके पक्षमाव या कसाविका बोलते हैं पक्षमाव या सीलिया तो सीलिया फ्लैजला करते हैं गसिलता देते हैं ठीके तो यहां पर भी आप देखें तो जुनका जो आध आधारिकाय है वे हैं सेंट्रियोल किया है और यह सिंट्रियोल को हो ए किसके मनी होते है माइक्रोटियोल szux ब्रकाउ excess के थोन के कruff ला गव्द में और अधारी का बनाते हैं तो यह हो गया को अधारी का बनाते हैं बंळा अंहें यहां पर ये centriol है तो दूसरा function क्या हो गया यहां लिखते हैं centriol का निर्माण centriol का निर्माण करते हैं ठीक है टल ओके तीसरा condition का हो गया centriolえて ले जाएंगे दोफ पर एक दोफ ये दूसरा दोफ ये ठीक है तो यह द्रोग पे जब जैसे जाते हैं तो क्या करते हैं द्रोग पे जाने के बाद ये बनाते हैं क्या तारक केर्ण है ये क्या है तारक को तो केर्णों का निर्मान भी टिबलिन प्रोटीन करती है और फिर हम क्या देखेंगे तारक कर्णाओं से निकलते हैं क्या इसको जो बहुत और अच्छे से देख लेते हैं यह क्या है आपका तारक कर्णाओं है को उसका विवादन की समय यह आपको दिखेंगे तो तारक करने हैं जो हैं ये क्या हैं तारक करने एस्ट्रल रेज ठीक है तारक करने मतला एस्ट्रल रेज का निर्वाण ये भी यही करते हैं अब ये जैसे बड़े हो जाती हैं तो ये क्या करेंगी जो गुर्चूत्र है गुर्चूत्र ये यहां समर्चना होती है यह बुर्चुत जो है इससे जोड़े करते हैं यह क्या है यह है स्पंडल फाइवर जिसे कहते हैं तरकु तंतु तरकु तंतु का निर्माण भी यह करवाते हैं ठीक है और क्या करते हैं आपने देखा होगा जब हम कोसे का बुऽजन पढ़ते है तो इसमें प्रॉस्स आती है और सबसें सब्राइब इसमें इंपर्णेंट बात यहोगी इनको जोडने के लिएति जो चाहिए नादा किल से माइन अदगे होते हैं इनर्जी किस रूप में पर रूप में थे जी टी यू कि गरूप में हो इनको और जी प्रड़ के तारक मैता का उल्टा चस्मा तारक डिड़नाय तरतंदु का निर्माण और सेल प्लेट का निर्धारण एवन सेल अगर अकारणी तत्तों को यहां से वहां जाना है तो टीव है पाइपलाइन है तो उनको भी यह ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं कहीं कोई दिक्कत नहीं है तो यह कैसे होते हैं ठोस और संकुचनसील होते हैं डन आ अब हम बात कर रहे हैं माईक्रो फिलामेंट के बारे में तो दीख़िए कि माईक्रो फिलामेंट है दो हम कहते हैं सोक्षुमा पंतू, ये भी कहा होगे, ये भी यूकरएटिक सेल में होगे, और कैसे होते हैं, ये होते हैं ठोस वाख संकुचन सील, ये कहां पाय जाते हैं, यूकरएटिक को सका में, और कैसे होते हैं, ये ठोस वाख संकुचन सील होते हैं, ठीक है, अब इसमें, हम देखा जाए तो filament जो बने होते हैं प्रोटीन है सब कि यह उसके बने होते हैं कि ग्लोव दिवलार प्रोटीन के बने होते हैं है जिसे हुम कहते हैं जी प्रोटीन कि ती कि अब फिर थियर के सब क्या है we could not golla you ही है activity nuc और Vaseline muscle contraction relaxation में जो काम आते हैं में वह bios causeภी कि इसमें कि ऑजики कि टो यह आपके कहां पार आप सेल में देखा जाए तो यह है यह है प्लाजमा मेंब्रें प्लाजमा कला और प्लाजमा कला के निट्टे की साइट लगे रहते हैं अंदर नी साइट में यहां पर लगे रहेंगे देखो कहां लगे रहते हैं प्लाजमा कला के अंदर नी साइट पर यह लगे हुए हैं ठीक है अंदर ही तरब लगे रहते हैं और क्या करेंगे यह support देंगे support देते हैं इसको plasma कला को तो पहला aspect हमने क्या देखा पहला हमने देखा कि यह plasma कला यह हम कहें plasma membrane plasma membrane को क्या करते हैं यह support देते हैं मदद करते हैं support दे रहे हैं कि नहीं देख रहा होगा ओके दूसरा आपने बढ़ा होगा कि अमीमा में code path होते हैं code path pseudopodia तो कैसे हैं देखो यह ameemah हो गया ameemah में क्या देख रहा है आपको यह क्या है pseudopodia यह जन्हें हम कहते हैं code path इन्हीं के द्वारा वो ameemah में गती करते हैं तो ameemah में जो गती होती है ameemah में जो गती है वो कौन करवाता है माइक्रो फिलामेंट देखो कैसे यह इसका द्यूकलेस हो गया ameemah का ओके तो यह और क्या करेंगे और एनिमल सेल में क्या होता है जन्तु कोशका में जब कोशका द्रब का विवाजन होता है यहां पर इस तरही समस्ते हैं यह यह मेंा जाती है यह कहा करता है अंदर की तरब मुड जाती है禹नक खाच कलेवेश फरोह कर निर्माण होता है देखो कैसे है कि यह ओंगे और मुट रही है इसको बिदलन घाच या क्लिवेज फरूग क्लिवेज फरूग का हमनता है ये कहा हो रहा है ये हो रहा है जन्तु कोशिका में कब हो रहा है ये कब हो रहा है ये हो रहा है जब कोशका दरब्द का क्या होता है बिभाजन होता है उस ताइम ये बनते है ठीक है तो यह से कुष्छन आता है कि जद्दु उसका में को उसका दर्ब के विवाजन में जो बिदलन खांच का निर्माण होता है कौन करता है यह फिर से हुई सीम का नहीं है क्या नीचे वो लगे हुए है यह करते हैं अंदर दर मुड़ जाएंगे देखिए संकुचन हो रहा है अंदर दर मुड़ रहे हैं ऐसे हैं इसलिए बिदलन खांच का निर्माण हो रहा है नेक्स्ट एक है या बहुत इंपोर्डेंट आस्पेट दम से पूछा आता है कुष्छन साइटो प्लाजमिक स्ट् या जिसे कहते हैं साइकलोशिस कोसका दरब्भी धाराय है क्या होते हैं या साइकलोशिस इसमें क्या होता है जो साइ्टो錬ाडम की स्ट्रीमिंग कौस्का धरव भी है धराए तो ये Q市场 दम से आता है और ये केवल और केवल साइटोर्ल किस्ट्रीमिंग कभी भी प्रोकरोट्स में नहीं होती है केवल और केवल यूकरोट्स में देखिए क्यों फैटल इस्टेवरिंग कौन करवाता है माइक्रोफ्लामेंट और माइक्रोफ्लामेंट कहा होते है केवल और केवल यूकरोटिक में ठीक है इस तरीके से समझें से तलन जब यह जटका लगेगा जोर का जटका हाय धीरे से लगा तो जब जटका लगेगा तो मुवमेंट भी होगा यहां मैं आपके एक चीज और बता दूँ क्या कि यह जो है कैसी प्रासेस है इसमें ATP यूज होता है तो कैसी प्रासेस हो गई यह सक्री एक्टिब प्रासेस है साइटर बलाजमिक स्ट्रीमिंग एक्टिब प्रासेस है तो यह हो गया किसके बारे में आपका माइक्रो फिलामेंट की बारे में ओके अब हम बात कर रहे हैं किसके बारे में अब तीसरा जो आसपेक्ट है वो कौन सा है intermediate format मद्धवर्ती तंतू मद्धवर्ती क्यों बोलते हैं ये समझना बहुत महित्पूर है ये आकार में होते हैं बड़े कौन से? ये आकार में होते हैं छोटे इनका जो साइज है इन दोनों के बीच का साइज है इसलिए इसको बोलते हैं मद्धवर्ती तंतू ठीके? कैसे होते हैं? ये भी खोकले होते हैं असंपिदल सील होते हैं अम लिए प्रकति के होते हैं थार्ड आस्पेक्ट हम क्या देख रहे हैं? मद्धवर्ती तंतू इनका साइज माइकर टीविल्स और माइकर फ्लामेट की बीच का होता है और कैसे होते हैं ये ये भी होते हैं खोकले और कैसे होते हैं आ संकुचन सील और अमली ये प्रकति के होते हैं किस प्रकति होते हैं ये इनकी प्रकति जो होते हैं वो होते ही अमली कहां पाय जाते हैं केवल और केवल उकरोटिक सेल क्योंकि सभी cytoskeleton कोई का इनकाल cable और cable eukerotic cell में होते हैं ठीक है अब cell में किस जगे देखो ये ये हो गया nucleus ठीक है यहां मना रहा nuclear pore ठीक है अब देखो ये है बाहरी केंद्रकला outer nuclear membrane और ये वाली कुन सी है ये है आंत्रिक केंद्रकला तो आंत्रिक केंद्रकला जो है उसी में ही ये इस तरीके से लगे रहते हैं ठीक है आंत्रिक केंद्रकला में पाए जाते हैं अपने कहां देखा ये जो आंतर किंद्र कला है अंदर की ओर अंदर की ओर होते हैं ठीके ओर पाए जाते हैं दूसरा अब चुकि अंदर की ओर है तो क्या करेंगे निकुलेस को सपोर्ट देते हैं साहता करते हैं ठीके दूसरा पाइंट क्या हो गया ये किंद्र को क्या करेंगे साहता बरदान करते हैं साहता किस रूप में किंद्र की आकरती क्यों सपोर्ट दे रहे हैं तो आकरती की नहीं मेंटेन कर रहे हैं आकरती को बनाये रखते हैं तीसरा आसपेक्ट यह है यह जो सलज़ना आपको दिख रहे है ना मेमरेंट के नीचे अई सलज़ना को बोलते हैं ऑनीनिक् iniciar लेमला क्या बोलते हैं इसको तूले स्लभी आप जो है वो लेमन प्रोटीन से के पर 물िए लेमन प्रोटीन के मनें होती दंतु का जो कि निकलियर लैमना का निर्माड करती है तो यह क्या कर रहे हैं कि लिख लिए और यह किसे बनी होती है कि यह बनी होती है लैमिंग प्रोटीन कि से मिलकर विख बनी होती है आपने एक मूवी देखियो होगी पाह अब तब अब शेक वच्चन की उसमैं जो पा में क्या होता कि उसको असमय बढ़ापा आ जाता है यहना कि बच्चा जो है बच्चमन में ही बुड़ा हो जाता यह क्यों करीन 좋 viewers यहां पर यह कम्छ यह को प्रोटीन इसमें नहीं होती है जबलाइमेंट प्रोटीन नहीं होगी तो इसका निर्माण भी नहीं होगा ठीक है अपने गाम क्या है काम हम देखें तो जो आपकी क्रोमेटीन जो होते हैं वो यहीं चिपके रहते हैं इसी से ठीक है अगर यह नहीं होगा क्रोमेटीन कहीं प करते हैं कि रोमेतिन के लिए क्या कर रहिए इसके फोल्ड ARE campus के लिए कि इसके फोल्ड कर रहे है इसके इसके मकलत यहाँ पे एंसके gimbal कि आए-एक सपोर्ट एक अटैस्मेंट देना प्लेटफार ना कुछ को दूसरा केंद्रक के चारो और क्या बना रहे हैं टोकरीसी बना रहे हैं केंद्रक के चारो और क्या करते हैं निकलियर बास्केट निकलियर बास्केट यहां कहा है केंद्रक ठीक है क्या करते हैं निकलियर के चारो और बास्केट कर निर्मान करते हैं सिम्पल साब लिख लिख ले, चारोल गया करते हैं यह बास्केट का निर्मार करते हैं ह। कोकृ करे निर्माद करते हैं ठीक है निर्माद करते हैं को ये आपका हो गया कि इसके बारे में मद्लवर्ती तंतू यह थो अग्स्रा पाइंट ही ठीक है लेकिन किष्ण कभी क्वार कूछ ल Bennett आ ं जैनर्रल पाइंट तो यह ही है कि कहां पाया थे युक्रेट चलimana कैसे तंत्य बंदल के समस्क्राइब करती हैं तीन तरह के होते हैं माइक्र टीवियूस माइक्र फ्लामेंट और इंटर्मिडियेट फ्लामेंट काम क्या है ट्रिपल एम मैकेनिकल सपोर्ट मॉट्रिलिटी एंड मैंटिनेंस ओफ से इस तरह यह आपका कम्प्लीट हो गया ट्रिफल एपका कम्प्लीट एंड मेंटिन तरह करते हैं